वेरी गुड मॉर्निंग तू आल आम सुदेशना फ्रॉम ट्रेमचन मेमोरियल पब्लिक स्कूल स्टूडेंट्स टूडे एस संस्कृत क्लास और आज हम पढ़ेंगे शब्द रूप ठीके तो आध्यान से सुन्येगा स्टूडेंट्स बहुत ही जरूरी है शब्द रूप प स्टूडेंट्स चलिए जानते हैं कारक शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है करने वाला ठीके जिसे हम करता भी कह सकते हैं क्योंकि करता ही तो कार ने करता है किन्तु व्याकरण में यह एक पारिभाशिक शब्द हैं जब किसी संगिया या सर्वनाम पद का संबंद वाक्य में प्रयुक्त अन्य पदों विशेशकर क्रिया के साथ जाना जाता है उसे कारक कहते हैं स्टूडेंट्स जो करता होता है जब उसका संबंद किसके साथ जाना जाता है किसी अन्य पद के साथ वाक्य में जब किसी अन्य पद के साथ या क्रिया के साथ जाना जाता है तो उस से कारक कहते हैं कि अब देखिए कारक को प्रकट करने के लिए संग्या यह सर्वनाम के साथ जो चिन लगाया जाता है उसे विबङती कहते हैं ठीक है पृतिय का विभक्त girlfriendsill होता है किन्तू हर कारक केसा विबधि लगती चिन्न का प्रयोग हो यह आविशक नहीं स्टूडेंट्स जो कारक होते हैं मैं आपको पहले ये बताती हूं कारक कितने होते हैं संस्कृत और हिंदी में कारक आर्ट होती हैं ठीक है करता कर्म करन संप्रदान अपाधान संबंध अधिकरन और संबोध ठीक है इनके हैं विभक्ति चिन्ने लगते हैं ठीक है तो देखें करता ने करम को करंड से के दुआरा संप्रदान के लिए अपादान से प्रथक करने के लिए अलग करने के लिए ठीक है संबंद काके की या जारेरी अधीकरन में पर संबोध ठीक है स्टूडेंट्स चलिए तो अब मैं आपको बताती हूँ इनका यूस कारको का और विभक्ति का यूस कैसे करते हैं तो मैं आज आपको बताने जा रही हूँ कवी के शब्द रूप जो 11 अंद शब्द है कवी कौन से शब्द है 11 क्यों क्योंकि इसका अंद कहा पर हो रहा है ए पर हो रहा है ठीक है चालिये आगे बढ़ते हैं यह देखे जब भी हम शब्द रूप लिखते हैं तो वहाँ पर उसमें तीन वचन होते हैं और विभक्ती होती हैं ठीक है साथ विवक्ति होती हैं और आठवा क्या होता है हमारा संबोधन होता है ठीक है students तो हमारे एक वचन दो वचन बहुवचन ठीक है तो एक वचन जिससे हमें एक का बोध हो दी वचन जिससे दो का बोध हो बहुवचन जिससे दो से ज़्यादा का बोध हूँ ठीक है स्टूडेंट्स ही विबक्ति चिन मैंने ऐसी ही लगा दिये ताकि हमें याद रहे और आपको समझाने में आसानी हूँ ठीक है स्टूडेंट्स हमारी विबक्ति है प्रत्मा विबक्ति दृत्या विबक्ति तृत्या विबक्ति चतू थर्फ पुल्लिंग श्ब्द होंगे कि हमें में शुर्फ हख स्रीए कलर। आपको दिख रहा है सिर्फ यह याद रखनी की जुरुरत है आगे के जो जो जब रहें देख में र्धाच करेंगे जैसे लेकिक गषा है जो यहां पर कॉन्स पर भक्ति होती है प्रत्मा और ने लगता है इसमें तो कवी अर्थात एक कवी ने दो कवी ने सभी कवी ने दृत्यावी भक्ति देखिए कविम, कभी, कविन एक कवी को दो कवियों को सभी कवियों को ठीक है दृत्यावी भक्ति कविना, कवी भ्याम, कवी भी तो यहाँ पर क्या लगता है से या के द्वारा तो इस टूडेल्ट एक कवी से के द्वारा दो कवियों से या के द्वारा सभी कवियों से या के द्वारा चीक है चतूर्थी भी भक्ति कविये, कविभ्याम, कविभ्य यहाँ पर क्या लगेगा हमारी भी भक्ति चिन के लिए तो चलिए जानते हैं एक कवी के लिए दो कवियों के लिए, सभी कवियों के लिए, ठीक है, पंचमी में भक्ति, कवे, कवी भ्याम, कवी भ्याह, यहाँ पर हमारे में भक्ति होगी से, एक कवी से, ठीक है, अलग करने के लिए, ओके स्टूडेंट्स, एक कवी से, दो कवियों से, सभी कवियों से, ठीक है, शेश्टि विभक्ति देखिए, कवे, कव्यों, कवी नाम तो यहाँ पर हमारी विभक्ति होगी, का, के, की, या, रा, रे, री ओके स्टूडेंट्स, तो एक कवी का, दो कव्यों का, सभी कव्यों का कवो, कवयो, कविशु और यहाँ पर विभक्ति, चिन कौन सा लएगा मे या पर एक कवी मे या पर दो kıवियो मे या पर सभी कवियो मे या पर ओके, संबोधन देखिए हे कवे, हे कवी, हे कविया तो जब हम कभयों को संभोधित करेंगे तो एक के लिए हम क्या बॉलेंगे है कवे अरठाथ एक कभी और यहाँ पर क्या होगा? है कभी मतलब दो कभीयों और है कभी अरठाथ सभी कभीयों ठीखे इसी प्रकार यह जो शब्द लिखे रिशी रवी हरी अरी द्वनी विधी निधी अतीथी सार्थी इन सभी शब्दों के भी शब्द रोप इसी प्रकार बनेंगे ठीक है स्टुडेंट्स और जब हम अपनी संस्क्रित में अपने पाठ को पढ़ते हैं तो इनी के सहायता से होता है हमें समझ में आता है ठीके स्टुडेंट्स बहुत आसान है अगर आप इनको याद करोगे तो बस आपको याद कुछ नहीं करना है यह याद कीजिए जो रैड में दिख रहा है आपको बाके सब क्या करोगे आप यह सारे शब्द उसमें जोड़ दोगे तो उसके शब्द रूप बन जाएंगे ठ अगर ना समझ में आयों स्टुडेंट्स वीडियो को बहुत बार देखिए ठीके और जब भी कोई प्राब्लम आती है तो आप मुझसे पूच सकते हैं ठीके तो बाई-बाई